नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में बताऊंगा आपको 10 ऐसे बेसिक्स जो कि कोई भी व्यक्ति अपना weight loss कर रहा है तो उन्हें ये चीज़ें ध्यान में रहनी चाहिए। इस जो मैं तरीके बताऊंगा दोस्तों, 10 चीज़ें बताऊंगा, यदि आप इस पे कंट्रोल कर लेते हैं या फिर इसमें चेंजेस कर लेते हैं तो दोस्तों आप देखेंगे कि आपका जो weight loss है वो आप 10 किलो, 20 किलो, 30 किलो, यहाँ तक कि 50 किलो भी लोग कम कर सकते हैं। ये बेसिक्स है जो कि आप कम करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट दिखने लग जाएंगे। मतलब कि ये कि दोस्तों 5-6 दिन में आपको उसके रिजल्ट दिखने लग जाएंगे। और ये चीज़ें आप यदि कंट्रोल नहीं करते तो आप देखेंगे कि आपका weight loss कभी कंट्रोल नहीं होने वाला। दोस्तों ये ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे दैनिक मतलब जीवन में काम आती है, लेकिन दोस्तों हम यदि इस पे कंट्रोल नहीं रखेंगे तो हम देखेंगे हमारा जो वेट है वो हम कितने प्रयास कर लेंगे, चाहे आप रेगुलर एक्सरसाइज भी कितनी कर रहे हैं या फिर आप कोई मतलब प्रोडक्ट ले रहे हैं weight loss के, तो भी आपका weight loss नहीं होगा यदि आप इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे और इनको अच्छे से फॉलो करेंगे तो बिना प्रोडक्ट के भी दोस्तों आप अपना weight loss कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आपको मैं 10 पॉइंट पता बताता हूँ। उससे पहले मैं ये बता दूं दोस्तों कि इसको आप ज़रूर ध्यान रखें, एक लिख कर रख लें इन चीज़ों को, क्योंकि दोस्तों ये आपके बहुत काम आने वाला है, पूरी लाइफ काम आने वाला है, तो आप इसका ज़रूर ध्यान रखें। नंबर वन दोस्तों, शुगर जो चीनी होती है वो उसको अपनी जो डाइट होती है जिसमें आप जैसे मान लीजिए चाय में डालते हैं, किसी में भी डालते हैं या आप मिठाइयाँ खाते हैं, तो शुगर को बिल्कुल इग्नोर कर दीजिए, यानी हटा दीजिए, क्योंकि दोस्तों एक वेट बढ़ने का सबसे बड़ा रीजन है शुगर। आप यदि मतलब इसको पूरी तरीके से हटा नहीं कर सकते तो उसको कम कर दीजिए। यदि कम भी कर देंगे दोस्तों तो आप देखेंगे कि आपका weight loss फास्ट तरीके से होने लग जाएगा। और जिन लोगों को बहुत जल्दी अपना weight loss करना है वो चीनी को बिल्कुल कम कर दीजिए और यहाँ तक कि आप बिल्कुल हटा ही दीजिए। आपको weight loss में सिर्फ एक इस तरीके से ही बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा। सेकंड दोस्तों, लोग सुबह मॉर्निंग की चाय पीते हैं चीनी डालकर, जो कि दोस्तों बहुत ज़्यादा हाई कैलोरीज की होती है और अपने वेट बढ़ाने में बहुत काम मतलब बढ़ा देती है। हमें लगता है कि ये कुछ नहीं है, हमें ज़्यादा मतलब फील नहीं होता, लेकिन दोस्तों धीरे धीरे कर कर ये आपके weight loss वेट को बढ़ाने में और जो जिद्दी फैट है उसको बढ़ाने में ये बहुत ही ज़्यादा मतलब इसका योगदान रहता है। तो दोस्तों आप अपनी जो शुगर वाली टी होती है इसको आप हटा दीजिए। इसकी जगह दोस्तों आप ब्लैक टी ले सकते हैं, वो भी बिना मतलब कि चीनी डाले या फिर बिना किसी के ब्लैक टी लें आप, और ग्रीन टी ले सकते हैं। ये आपको फ़ायदा ही करेगी आपका weight loss कम करने में। और जो नॉर्मल जो चाय होती है वो आप बिल्कुल हटा दें।
थर्ड दोस्तों, आपको पूरे दिन भर में आपको पानी की मात्रा का ध्यान रखना है, आपको सही मात्रा में पानी को लेना है। दोस्तों हम क्या करते हैं कि पानी को प्रॉपर मात्रा में नहीं लेते, उससे भी क्या है हमारा मतलब जो वेट घटने का होता था, क्योंकि दोस्तों आप जो भी खाते हैं उसको पानी अच्छे से डाइजेस्ट पचा देता है और पचाने से दोस्तों क्या होता है कि वो हमारे मतलब शरीर में टिकता नहीं है फैट और वो जल्दी निकल जाता है। तो आप पानी का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फोर्थ दोस्तों मैं बता दूं आपको कि आप जब भी अपना खाना खाएं तो उसको अलग-अलग पार्ट में डिवाइड कर दें। कहने का मतलब यह है कि दोस्तों आप जैसे मान लीजिए दो टाइम आप खाना खाते थे तो उसको चार से पाँच टाइम में डिवाइड कर दीजिए अलग-अलग। उसमें भी दो टाइम आप हेल्थी स्नैक्स लीजिए जो कि कम कैलोरीज के हों, जिसमें आप ऐसे ले सकते हैं कि दोस्तों आप चाहें तो नारियल पानी ले सकते हैं, आप जीरे का पानी ले सकते हैं या नींबू का पानी ले सकते हैं, वो भी बिना चीनी के। तो दोस्तों ये भी आपके मतलब पेट को भी भर देगा और आपका मतलब Weight loss भी करेगा। फिफ्थ मैं बता दूं दोस्तों कि आपको एक तो मॉर्निंग, मॉर्निंग में एक चीज़ मतलब ऐड करनी है और नाइट में भी एक चीज़ ऐड करनी है। दोस्तों इसमें आप लेमन टी ले सकते हैं हनी के साथ। जैसे मॉर्निंग में सुबह उठते ही आप आधा नींबू आपने निचोड़ दिया एक गिलास गुनगुने पानी में, उसमें एक चम्मच आपने हनी डाली और पी गए। तो दोस्तों ये आपके मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है और आपका Weight loss भी करता है और आपकी जिद्दी फैट को निकालता है। और जैसे नाइट में आप ड्रिंक बना सकते हैं, जिसमें क्या कर सकते हैं, एक गिलास आप पानी को गर्म करिए, उसमें चुटकी भर आप सिनेमन डाल दीजिए, उसको उबालिए जब तक कि वो आधा नहीं हो जाता, और रात को सोते समय ये ड्रिंक पी सकते हैं। इसके अलावा भी मैंने प्लेलिस्ट में आप जाकर देखिएगा, मैंने बहुत सारी नाइट ड्रिंक भी बताई की है और इसको सुबह की जो मॉर्निंग ड्रिंक है वो भी बताई की है फैट लॉस की, तो वो भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा मैं बता दूं दोस्तों कि Weight loss करने में आपको सब बहुत योगदान देता है सुबह आप वॉक करें। दोस्तों सुबह करें आप 20 से 25 मिनट वॉक करेंगे दोस्तों, पहले दिन आपको रिजल्ट नहीं दिखेगा, लेकिन आप यदि रेगुलर उसको वॉक करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स आने वाले हैं। और आप ये कर सकते हैं, रात को भी कर सकते हैं दोस्तों वॉक, लेकिन पूरे दिन भर में एक टाइम आपको वॉक जरूर करनी है। इसके अलावा बता दूं दोस्तों, Weight loss करने के लिए आपको चाहिए दोस्तों, दोस्तों जो भी आप स्नैक्स लेते हैं वो मतलब उसका ध्यान रखें वो ज़्यादा कैलोरीज का नहीं हो, लिक्विड टाइप में हो तो बहुत ही ज़्यादा फायदा करता है। इसके अलावा दोस्तों मैं बता दूं कि जो नाइट का डिनर होता है वो आपको लेट नहीं कर कर आपको मैक्स टू मैक्स ज़्यादा से ज़्यादा आपको आठ बजे तक डिनर कर लेना चाहिए। दोस्तों आप लेट करते हैं तो वो फिर मतलब पूरी तरीके से पचता नहीं है और वो फैट के रूप में जमा होता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा मैं बता दूं दोस्तों आपको फाइबर युक्त चीज़ें ज़्यादा खानी है, जिससे क्या है दोस्तों आपका पेट भी बढ़ जाए और आपका पेट भी अच्छा साफ हो, जिसमें आप सैलेड ले सकते हैं। और दोस्तों इसके अलावा आपको फ्रूट्स भी आप ज़्यादा इन्वॉल्व करें, जिसमें क्या है दोस्तों फाइबर भी हो और जो आपके शरीर के लिए अच्छा रहे, आपको विटामिन भी मिले, तो फ्रूट्स का भी आप ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करें।
इसके अलावा दोस्तों जो एक इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आप प्रॉपर रेस्ट करें, तनाव में नहीं रहें, क्योंकि दोस्तों तनाव भी वजन को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। तो आप प्रॉपर रेस्ट करें और यदि आपको किसी चीज़ का तनाव भी है तो आप योगासन कर सकते हैं, जिसमें अनुलोम विलोम, कपालभाति ये चीज़ें कर सकते हैं। तो इससे क्या आपका स्ट्रेस भी नहीं रहेगा और आप प्रॉपर रेस्ट भी करेंगे। तो दोस्तों बॉडी को टाइम मिल जाता है किसी भी चीज़ को डाइजेस्ट करने के लिए, और जब स्ट्रेस बढ़ता है तो अपना वेट भी बढ़ जाता है, तो उस चीज़ का भी ध्यान रखें। इसके अलावा दोस्तों प्रॉपर आप सूर्य की मतलब किरणें लेवें जो सुबह मॉर्निंग की होती है, विटामिन डी आप जरूर लें, क्योंकि दोस्तों ये आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है और दोस्तों इससे क्या है, खाना भी अच्छे तरीके से पचता है, डाइजेस्ट होता है। तो आप इस चीज़ का भी बहुत ध्यान रखें और अच्छे से इन सारी चीज़ों का फॉलो करते हैं। दोस्तों ये बेसिक्स हैं, यदि आप फॉलो करते हैं तो बिना किसी अलग चीज़ के भी आप अपना Weight loss कर सकते हैं, वो भी हाई लेवल पे। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा और कौन-कौन लोग इसको फॉलो करेगा Comment में जरूर बताएं और अपना जो वेट है वो भी बताएं, क्योंकि दोस्तों उसके अकॉर्डिंग मैं आपको मतलब डाइट प्लान बताऊंगा जिससे कि आपको हेल्प मिल सके। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, क्योंकि दोस्तों मैं डेली हेल्थ से रिगार्डिंग इस पर वीडियोस बनाता रहता हूं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।